अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? अच्छा बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है जी tension and acceleration in a string। एक हमारे पास रस्सी है जिसके साथ हमने एक मैस अटैच किया हुआ, लटकाया हुआ है। सिचुएशन कुछ इस तरह से है कि एक स्टैंड है, उसके साथ हमने एक स्ट्रिंग रस्सी के साथ एक मैस हैंग किया हुआ है। हमें इस सिचुएशन के अंदर टेंशन और क्या जानना है, एक्सेलरेशन। तो जरा देखिए इस सिचुएशन को गौर से कि जब तक ये बॉडी हैंग रहेगी, लटकती रहेगी, तो क्या सिचुएशन है, क्या नजर आ रहा है इसमें? इस जिस्म का मैस, वजन किस तरफ होगा, मैस अपना वजन किस तरफ एक्सर्ट करेगा? जिस्म का मैस जब इसे ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वेट बन जाएगा, और वो वेट किस तरफ है? वेट नीचे की तरफ है। क्या वजन ही एक सिर्फ फोर्स है जो इसे नीचे की तरफ खींच रही है?
No sir.
एक और भी फोर्स है जो इसे ऊपर की तरफ उठाए हुए है, उस फोर्स का नाम क्या है?
टेंशन।
और उसकी सिम्त किस तरफ है?
ऊपर की तरफ।
और वो किस चीज में है?
धागे में।
स्ट्रिंग के अंदर, रस्सी के अंदर है, उसकी सिम्त है अपवर्ड। टेंशन इस मैस को ऊपर की तरफ उठाए हुए है और वजन इसे किस तरफ लेके जाना चाहता है?
नीचे की तरफ।
नीचे की तरफ। अभी क्या वजन नीचे जा रहा है या ऊपर जा रहा है? क्या महसूस हो रहा है?
वजन नीचे जा रहा है।
नीचे जा रहा है, नजर आ रहा है जाते हुए?
Yes sir.
ऊपर जा रहा है? नहीं, हवा में हैंग है, हवा में हैंग है, लटका हुआ है। तो इसका क्या मतलब है कि वजन नीचे और टेंशन ऊपर बराबर है, और जब दो चीजें बराबर हो तो एक दूसरे को क्या कर देती हैं?
Cancel.
Cancel. तो वजन और टेंशन एक दूसरे को क्या कर रहे हैं? कैंसिल आउट कर रहे हैं। नेट फोर्स कितनी है इस वक्त? जीरो।
Zero.
एक वजन एक फोर्स थी जो नीचे की तरफ थी और टेंशन दूसरी फोर्स थी तो ऊपर की तरफ थी। इनकी मिकदार आपस में क्या थी? बराबर, इसलिए कि एक दूसरे को क्या कर देंगे?
Cancel.
Cancel. और ये बॉडी आपको क्या महसूस होगी? इस स्टैंड के साथ, इस रस्सी के साथ हवा में लटकी हुई, अटकी हुई लगेगी।
लटकी।
ये था जी tension and acceleration. Acceleration की सिम्त इसे नीचे की तरफ लेके आना चाहती है, टेंशन इसे किस तरफ उठाए हुए है? ऊपर की तरफ।
ऊपर की तरफ।
और क्योंकि इनकी मिकदारें, वजन और टेंशन की मिकदारें बराबर हैं, इस वजह से ना ये नीचे जा पा रही है ना ये ऊपर, इसलिए हवा में हैंग। ये था tension and acceleration in a string. अब जो मेन टॉपिक है हमारा वो है vertical motion of two bodies attached to the ends of a string that passes over a frictionless pulley। आइए उसे डिटेल में देखते हैं। सो रिपीट करें जरा, क्या है topic? Vertical motion of,
Motion of two bodies
Vertical motion
attached
To the ends of
to the ends
To the ends of
I stretch.
stretched
Stretch. That passes over.
stretched string
That passes
that passes over a frictionless pulley.
over.
तो ये जरा गौर से इस टॉपिक को समझिए। इस सिचुएशन में हमारे पास दो बॉडीज हैं, दो मैसेज हैं जिन्हें हमें रस्सी के साथ अटैच किया हुआ है, एक को एक सिरे के साथ, दूसरे को दूसरे सिरे के साथ। और वो रस्सी कहाँ से गुजर रही है? एक फ्रिक्शनलेस पुली के ऊपर से। फ्रिक्शनलेस पुली कौन सी है? एक ऐसी खास पुली जिसकी रगड़ की फोर्स, जिसकी रुकावटी फोर्स, जिसकी रोकने की फोर्स ना होने के बराबर है। जैसे किसी पुली को आयल लगा लिया जाए, गरारियों को आयल लगा लिया जाए तो उसकी रुकावट, उसकी फ्रिक्शन, चैन साइकिल का हो, गाड़ी का हो, तो क्या लुब्रिकेट आयल नहीं लगाते उसे, ताकि उसकी फ्रिक्शन कम से कम हो जाए। इसी तरह से एक ऐसी पुली है जिसकी फ्रिक्शन क्या है, बहुत कम, और उसके ऊपर से क्या गुजारी हमने, एक स्ट्रिंग रस्सी गुजारी है, और रस्सी के दोनों साइडों पे क्या लटकाया है हमने, Mass.
Message.
ये है। तो इसकी डायग्राम बनाते हैं। डायग्राम कुछ इस तरह से है कि फ्रिक्शनलेस पुली है, इस पुली के ऊपर से हमने दो मैसेज गुजारे हैं। मैसेज कैसे हैं जी? एक मैस साइज में छोटा और दूसरा मैस साइज में बड़ा। तो हम जानते हैं जो बड़ा मैस होगा, जो मैस बड़ा होगा वो क्या करेगा, छोटे को ऊपर की तरफ खींचेगा। ऐसे ही है ना, बड़ा मैस नीचे की तरफ जाएगा और छोटा मैस ऊपर की तरफ।
Yes.
अब इन मैसेज के नाम है, क्या नाम है जी? इस मैस का नाम क्या है? ए। इस मैस का नाम क्या है? बी। इस मैस का मैस कितना है, इस बॉडी का मैस कितना है? M1। इसका मैस कितना है?
M2.
M2। जो भी चीजें हमें नजर आ रही है वो लिख लेते हैं। अब इस बॉडी का एक्सेलरेशन किस तरफ है?
नीचे की तरफ, नीचे की तरफ,
ए किस तरफ जाना चाह रही है? ज्यादा मैस होने की वजह से किस तरफ जाएगी? नीचे की तरफ।
नीचे,
इसका मतलब इसका एक्सेलरेशन किस तरफ है?
नीचे की तरफ,
नीचे की तरफ। और ये बॉडी किस तरफ उठेगी? ऊपर की तरफ। तो इसका एक्सेलरेशन किस तरफ है?
ऊपर की तरफ।
अब टेंशन की बात कर लेते हैं। तो टेंशन एक ही रस्सी है, तो मुझे बताएं टेंशन की डायरेक्शन किस तरफ होती है?
यस सर। ऊपर की तरफ,
अपवर्ड। यहाँ देखें तब भी अपवर्ड, यहाँ देखें तब भी अपवर्ड। टेंशन इसे रस्सी तनाव किस तरफ है? ऊपर की तरफ।
ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ।
यहाँ भी तनाव किस तरफ है? ऊपर की तरफ। तो ये कुछ चीजें। आप वजन की बात करते हैं, मैसेज तो हमने लिख लिए, वजन कैसे बनते हैं? जब मैस को किससे मल्टीप्लाई कर दिया जाए? ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के साथ, तो इसका वजन कितना बनेगा? वेट क्या बनेगा इसका? W किसके बराबर होगा बेटे?
M1 1G.
M 1g, क्योंकि मैस इसका कितना है m1 और g constant होता है। अब इसका वजन क्या बनेगा?
M2G.
m2g, क्योंकि इसका मैस कितना है m2। ये कुछ चीजें हैं जिसे आप स्टोरी की शक्ल में लिख देंगे। Let's suppose we have two bodies, body A and body B. Body A having a mass of m1 and body B having mass m2। और क्या किया हमने, बॉडी A को रस्सी के एक सिरे से अटैच किया, दूसरे को दूसरे सिरे से अटैच किया। रस्सी कहाँ से गुजारी? फ्रिक्शनलेस पुली के ऊपर से। मैस A ज्यादा था तो क्या है, नीचे दिखाई दे रहा है। मैस B कम था ऊपर दिखाई दे रहा है। मैस A किस तरफ ड्रैग होगा, किस तरफ जाएगा? नीचे की तरफ। B किस तरफ जाएगा? ऊपर की तरफ। Acceleration downward, acceleration upward, tension upward, tension upward. Weight इसका m1g, इसका m2g, और वेट तो हर जगह किस तरफ होता है, हमेशा डाउनवर्ड ही होता है। इसका वजन भी नीचे, इसका वजन भी नीचे की तरफ ही होगा। अब आइए कुछ कैलकुलेशंस करते हैं। हमें इस टॉपिक के लिए तीन चीजें कैलकुलेट करनी है, एक एक्सेलरेशन, दूसरा ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन और तीसरा टेंशन। आइए उनके लिए कैलकुलेशन करते हैं। सबसे पहले हम किस बॉडी के लिए करेंगे? फॉर बॉडी ए फार्मूला निकालेंगे। यही काम फिर हम किसके लिए करेंगे? फॉर बॉडी बी, और वहां से दो इक्वेशन बनेगी, उन्हें कैलकुलेट करके जवाब आ जाएंगे। तो पहले मैं लिखता हूं किसके लिए बेटे?
Body
for body ए। पहले जिस्म के लिए हम ये काम करने लगे। क्या काम करने लगे मुझे यहां बताइए। ए जिस्म को गौर से देखिए तो नेट फोर्स कितनी लग रही है बॉडी में? तस्वीर से जरा गौर से देखिए, नेट फोर्स कितनी कितनी है? टोटल फोर्सेस दो नहीं है, एक वजन और दूसरी टेंशन।
दो। टेंशन
वजन और टेंशन, वजन किस तरफ?
नीचे की ऊपर की
नीचे, टेंशन किस तरफ? ऊपर। वजन ज्यादा या टेंशन ज्यादा?
बस।
कैसे पता चला? क्योंकि जिस्म नीचे जा रहा है तो ऑफ कोर्स वजन ज्यादा ही होगा, इसलिए क्या लिखेंगे हम? नेट फोर्स क्या लिखेंगे? नेट फोर्स किसके बराबर आ जाएगी? किसको पहले लिखेंगे?
M1.
Net force दो दो है ना, एक नीचे की तरफ एक ऊपर की तरफ।
Yes sir.
निचली पॉजिटिव तो ऊपर वाली नेगेटिव। बड़ी कौन सी है? वजन ज्यादा तो वजन को क्या लिखेंगे हम?
M1. M1G.
पहले लिखेंगे, और टेंशन कम तो टेंशन को क्या लिखेंगे? बाद में। अब नेट फोर्स क्या थी? न्यूटन ने क्या बताई थी नेट फोर्स? न्यूटन ने क्या कहा था न्यूटन के सेकंड लॉ में? F किसके बराबर होता है? ma।
M A.
क्या इस नेट फोर्स की जगह हम क्या दर्ज कर सकते हैं? ma।
M A.
और m कौन सा?
So mass.
पहला है m1, m1g minus g, equation number 1।
Yes.
यही काम आप किसके लिए करेंगे अब?
Equation B.
for body बी जिस्म के लिए यही काम करना है। क्या जी, फिर से लिखिए, नेट फोर्स किसके बराबर?
M2G.
आप मुझे बताएं, बी जिस्म को देखिए कितनी फोर्सेस टोटल लग रही है बी पे, वजन नीचे और टेंशन ऊपर। हम मुझे बताएं कौन सी मिकदार, किस फोर्स की मिकदार ज्यादा है?
Tension.
Tension ज्यादा। कैसे पता चला? क्योंकि जिस्म ऊपर जा रहा है।
ऊपर जा।
अब क्या लिखेंगे, नेट फोर्स में कौन सी चीज पहले लिखेंगे, कौन सी बात में?
टी पहले लिखेंगे।
टी ज्यादा तो बड़ी माइनस छोटी। आप पूछ सकते हैं माइनस क्यों आया? क्योंकि बेटे न्यूटन का थर्ड लॉ पढ़ा है, action and reaction are equal in magnitude but opposite in direction. तो टेंशन टेंशन पॉजिटिव तो निचली नेगेटिव, क्या आ जाएगा?
Negative. T minus M2G.
T minus अब इसकी जगह दोबारा क्या लिखेंगे?
M2.
M A। अब M कौन सा आएगा?
M2.
2A, इसके बराबर आ गया। ये इक्वेशन नंबर 2 बन गई। अब कैलकुलेशन बड़ी आसान हो गई। Equation number 1 for body A, equation number 2 for body B बन गई है। अब हमें कैलकुलेट करना बड़ा आसान है। क्या करेंगे अब हम? सबसे पहले इक्वेशन नंबर 1 और 2 को ऐड कर देंगे, अब आंसर आना शुरू हो जाएंगे।
Yes sir.
क्या करते हैं हम जी? इक्वेशन 1 और 2 को क्या करते हैं? ऐड। मैं अलग से लिखता हूँ। क्या थी इक्वेशन नंबर 1? देखा, बताइए, M1A किसके बराबर था? M1G minus T।
M1 minus T
Equation number 1 A थी हमारी। इक्वेशन नंबर 2 क्या थी बेटे?
M2A.
M2
M T minus
M2 minus
minus
M।
M2G.
M2T
क्या करेंगे? ऐड कर दें। क्या लिखेंगे? By adding equation 1 and
equation.
Equation 2.
कैसे ऐड होगी? लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड में और right side right side.
Right side.
तो बताइए क्या बनेगा? लेफ्ट साइड क्या बन जाएगी? M1A plus M2A। Right side में क्या बनेगा? T positive और T Cancel, क्या बचा पीछे?
Negative. Yes.
M1G minus M2G। अब इसको क्या करें? लेफ्ट साइड पे क्या कॉमन है, राइट साइड पे क्या कॉमन है बताएं?
M A.
Left side पे क्या कॉमन? A common, तो क्या बन जाएगा? A common लीजिए तो क्या आएगा अंदर? M1 plus M2 into A, यहाँ क्या आएगा?
Plus M
M1 minus M2 into A चाहिए तो A का आंसर क्या आ गया बताइए जरा?
plus G.
M1 minus M2 over M1 plus M2।
M1.
देखिए यही जवाब है।
Yes sir.
पहला आंसर आ गया, पहला रिजल्ट आ गया।
Yes sir. Yes sir.
दूसरी चीज मैंने क्या कही थी? ये हमारा पहला रिजल्ट, हमें एक्सेलरेशन चाहिए था। दूसरा रिजल्ट क्या मालूम करना है? जी। तो जी के लिए कोई नई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, जी को यही रहने दे, बाकी फैक्टर कहाँ ले जाए? लेफ्ट साइड पे।
Left side.
जी का आंसर चाहिए ना, तो जी कैसे बनेगा?
Yes sir.
ये चीज यहाँ डिवाइड हो रही है तो इधर आप क्या करेंगे?
Multiply.
Multiply हो रहा है तो इधर आप क्या करेगा?
Divide.
क्या करेंगे? इक्वेशन 3 से ही जी का आंसर कैसे बनेगा? जी को मैंने यही रहने दिया, ए इधर मैं पहले ही पढ़ा था, तो बताइए जरा क्या बन जाएगा?
ये इधर आ जाएगा, ये ले जी, चौथा जवाब भी आ गया, जी का आंसर भी आ गया, ए भी आ गया, जी भी आ गया।
Yes sir.
आखिरी फैक्टर क्या करना है हमें?
T
tension T. तीन फैक्टर मालूम करने इस टॉपिक में। आइए अब उसके लिए काम करते हैं। किसके लिए जी? टेंशन के लिए।
tension.
Stop. क्या कह रहे हैं?
चल रही थी सारी वीडियो चल रही।
चल रही है, तो टेंशन टी के लिए अब हम क्या करेंगे? रुकिए, चल रही है। टेंशन टी के लिए अब हम क्या करेंगे बेटे? टेंशन टी के लिए हमें इक्वेशन 2 को किससे डिवाइड कर देना है? 1 के साथ।
1
2 को ऊपर रख के किससे डिवाइड कर देंगे? 1 के साथ।
1
तो 1 2 की किससे जरूरत है, बाकी सारा मैं रेज कर देता हूं। क्या लिखेंगे फिर? Dividing 2 by dividing equation 2 by 1।
1 equation 2 by 1 2 by 1
क्या मतलब? 2 को ऊपर रखिए और 1 को नीचे।
नीचे रखिए,
तो लेफ्ट साइड से डिवाइड होगी और राइट साइड,
राइट साइड से।
बताइए लेफ्ट साइड से कुछ कटता है?
Yes sir.
क्या बचा लेफ्ट साइड पे? M2 over M1।
M2 और M1
Right side पे कटिंग नहीं हो सकती बेटे, तो क्या होगा, क्या बनेगा?
T minus M2 over.
T minus M2G M1G minus T। अब क्या करें, T चाहिए तो T को सेपरेट करने का एक ही तरीका है, क्रॉस मल्टीप्लाई करें।
Yes sir.
Cross multiplication आती है ना, तो इधर आ जाएगा ये इधर, तो क्या बनेगा?
Yes sir.
M2 into M1G minus T, ये उधर चला जाएगा, तो क्या बनेगा? M1 into T minus M2G।
M1
खोलिए जरा इसे, एक्सप्रेशन को खोलिए, क्या बनेगा? M1 M2G क्या आएगा? M2T, ये क्या बनेगा?
M1.
M1T minus M1G। मुझे बताएं, ये बराबर की दोनों तरफ कुछ चीजें सिमिलर हैं, मिलती जुलती हैं?
Yes sir.
जरा देखिए, T सिर्फ दो में रह गया, जिन जिन में T है उन्हें क्या कर लेते हैं हम?
Yes sir.
अलहदा, बाकी कीमतों को क्या कर लेते हैं?
अलहदा
अलहदा। तो क्या बनेगा, क्या बनेगा जी बताइए? यहीं से क्या बनेगा? ये उधर चला जाएगा और ये तो क्या बनेगा?
इधर आ जाएगा।
रिजल्ट क्या आ गया, क्या बनेगा बेटे?
M1 M2
M1 M2G, वहां से क्या ले आए इस तरफ?
M
M1 M2G, यहां से क्या भेज दे उधर?
G
T वाला।
M2 minus.
पहले वहां पे क्या था, यहां से क्या जाएगा बताएं जरा, क्या कॉमन आएगा यहां से, क्या कॉमन है? ये दोनों सेम चीजें नहीं, यानी x plus x, तो क्या बन जाएगा ये?
Yes sir.
2 M1 M2G, और राइट साइड पे क्या कॉमन आ जाएगा? T, तो अंदर क्या बनेगा?
M1.
T चाहिए तो T किसके बराबर, ये चीज इधर आप क्या कर देंगे?
Divide.
Divide, तो आंसर आ गया।
ये है जी आंसर, इसे सीधा करके लिख लें। ये है जी आपका किस चीज का रिजल्ट, टेंशन का। तो तीन हमने रिजल्ट कैलकुलेट किए, तीन हमने रिजल्ट कैलकुलेट किए। यहां देखिए जी 2 m1 m2 g, ठीक है, प्लस, सॉरी ये प्लस होना है, ये प्लस, ठीक है। ये है जी आपका रिजल्ट। ये रिजल्ट क्या एक्सप्लेन कर रहा था, तीन फैक्टर हमने निकाले, एक एक्सेलरेशन, दूसरा ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन और तीसरा टेंशन। ये तीन रिजल्ट्स हैं किस चीज के, ये तीन रिजल्ट्स हमने कैलकुलेट कर लिए किसके जी, किस चीज के हैं, ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन, आम एक्सेलरेशन और टेंशन। ठीक है जी, उम्मीद करते हैं आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही, ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।